गेट एक्जाम फॉर्म्स निकल चुके हैं और साथ मिलाए हैं बहुत सारी अपॉर्चिनिटीज अपॉर्चिनिटीज पी एस यूज में जाने की, अपॉर्चिनिटीज हायर एडूकेशन परसीव करने की और भी बहुत कुछ जिसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मेरा नाम है प्रकास्त रिपार्टी और आप देख रहे हैं यांत्रिकी दा पावर आफ मशीन हमारे कंट्री के अंदर IISC Bangalore और साथ डिफरेंट IIT जो ये मिलकर गेट का एक्जाम कंड़र्ट कराती है अलग-अलग engineering profile के branches के लिए ये एक्जाम कंड़र्ट की जाती है और इसी के साथ रास्ता खुल जाता है BSC वाले बच्चों के लिए भी जो science की तरफ से पड़े हुए है मैंने इस पूरे scenario को इस पूरे situation को तीन halves में divide किया है जिसमें आप देख रहो सबसे पहली चीज़ जो होगी वो होगी कि आप gate का exam form भरोगे तो उस दौरान आपके साथ क्या क्या चीज़े होगी आपको जाना होगा gate के official website पे आपको बता दूँ कि अगस्त या September के मन्त में और जादा करके September के मन्त में gate के form release होते है जैसे ही gate का form release होता है एक आधी सी आजाती है पूरे country के अंदर और हर engineer चाहे उसने gate के लिए preparation किया है चाहे उसने gate के लिए preparation नहीं किया है हर कोई gate का form भरना सुरू कर देता है पढ़ी simple सी चीज़ जो आप observe करोगे कि gate exams हर बार अलग-अलग IITs conduct कराते हैं कभी यह madras के पास चला रहता है कभी खड़क पूर IIT इसको conduct कराती है इस तरह से strike rotate होता रहता है और अलग-अलग IITs हर बार paper को निकालते रहते हैं इन वाइल अगर आप gate की website पे जाते हो तो वहाँ अपना registration तो कर ही पाओगे उसके साथ साथ आपको वहाँ पर अपने branch के तीन साल के आपको paper वहाँ पर मिल जाएंगे और वहाँ उनके solution भी उपलब्ध होंगे बहुत ज़्यादा motivated होकर gate का form भर देने वाले बच्चे ये भूल जाते हैं कि gate का form भरने के बाद उन्हें जाना पड़ता है और इसलिए यहाँ पर मैंने gate exam के form fill up को part 1 या फिर प्रतम चरण कहा है आगे बढ़ने पर आप पाओगे कि be ready to grill yourself लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि motivation के चक्कर में या फिर क्योंकि मेरे friends gate का exam दे रहे हैं मैंने भी gate का form भर दिया और इस बहादुरी के बाद मैं ये भूल गया कि मुझे पढ़ना भी होगा जो second stage मैंने रखा है इस पूरे procedure का वो है grilling और grilling के अंदर आपको जाना पड़ेगा आपको गुजरना पड़ेगा तीन गंटे के online exam से बढ़ा simple सा फंडा है पहले आपने gate exam का form fill up करना है और दूसरे stage पे आपको देना होगा exam अमूमन ये जो exam होती है ये होती है February के मन्त में और ये किसी न किसी weekend पर रखी जाएगी जादा तर cases में Sunday के दिन exam लिया जाता है और ये तीन गंटे की exam होती है जिसमें 65 questions पूछे जाते हैं और 100 marks आपको मिलते हैं English और aptitude का एक section होता है बाकी जो दूसरा section होता है उसमें होता है technical और mathematics और इसमें जो technical पूछे जाएगी वो अब आपके branch के उपर depend करता है तीन तरह के सवाल पूछे जाएंगे एक होगा multiple choice question जिसके चार option होगे और इन चारो option में से आपको कोई एक choose करना होगा जो सही option होगा तो आपको मिलेंगे पूरे marks अगर आपने कोई mistake कर दी तो उस case में एक तिहाई mark आपके कर जाएंगे that is one third आपका marks कर जाएगा दो mark का question आपने multiple choice question में attempt किया और वो सही हुआ तो आपको मिलेंगे पूरे marks और अगर वो हो जाता है गलत तो आपके two third यानि की 0.66 marks आपके कर जाएंगे दूसरी तरह का सवाल जो आपसे पूछा जाएगा वो होगा NET question NET question के आपको कोई options नहीं दियोंगे वहाँ पे आपको value इंटर करनी पड़ेगी यानि किसी तरह का option नहीं और इसी के साथ आपको समझना है कि NET questions में किसी तरह की negative marking भी नहीं होगी बहुत सारे बच्चों का एक सवाल कि क्या gate exam के दौरान मुझे calculator use करने को मिलेगा जी हाँ आपको calculator use करने को मिलेगा पर engineering life के दौरान जो आप calculator use करते हैं scientific calculator ये वो calculator नहीं होगा ये आपके exam का जो user interface है जिसमें आप online exam दे रहे होगे उसी वक्त वहाँ पर एक आपको screen पर ही एक calculator दिया जाता है और बहुत सारे बच्चे जो इस calculator को अच्छे से use करना नहीं जानते हैं उनकी reviews ये हैं कि exam के दौरान उन्हें उस calculator को इस्तमाल करने में काफी दिक्कत होती है बहुत सारे online apps available हैं जहां पर कि आप इस gate calculator को अपने mobiles पर डाउनलोड कर सकते हो और उसके उपर calculator की practice कर सकते हो चलते हैं third part की तरफ जो की होगा आपका result part result part में आप बहुत ही clearly देख लिए इस तरह से आपका एक online result आ जाएगा आपके registered mail ID या फिर आपके registration ID के उपर आप अपना result देख पाऊगे और ये वो दिन होता है जिस दिन सच में वो opportunity आप convert कर पाए या नहीं इसका पता आपको चलता है इस online result को प्राप्त करने के बाद अगर आपका score अच्छा है तो आप apply कर सकते हैं PSU के लिए public sector undertakings के लिए इसमें आते हैं NTPC, NPC, NPC, LB, ONGC और बहुत सारे company इस वक्त 52, 52 ऐसी companies हैं जो gate के scorecard के अधार पर आपको अपने यहाँ पर नौकरी दे सकती है दूसरी तरफ है higher technical studies या फिर higher management studies अगर आप IISC, IITS या NITS से PhD या फिर master's complete करना चाते हो अपने इंजिनियरिंग में तो बिलकुल जगहों पर आपका एक valid gate score card consider किया जाएगा इसके अलावा NITIE Mumbai National Institute of Technology for Industrial Engineering ये एक ऐसी जगह है जहां से आप MBA के लिए apply कर सकते हैं अपने valid gate score या फिर qualified gate score के द्वारा meanwhile जो बचे higher education के लिए foreign universities की तलास में हैं उनके लिए भी बहुत ही बढ़िया चीज़े हैं आप देख सकते हैं कि Singapore और Germany, Singapore की दो universities NUS और N2U दोनों भी famous universities हैं वो और उनके अलावा Technical University of Germany TUS के valid gate score के आधार पे आपको admissions देते हैं gate exams crack करने के बाद जो बहुत ही बढ़िया benefit आपको मिल सकती है वो हो सकता है आपकी पढ़ाई के दौरान मिलने वाला stipend या फिर PSU में job करने के दौरान मिलने वाली बहुत ही बढ़िया salary gate exams crack करने के बाद मिलने वाली इतनी सारी benefits सच मुझ में इस बात को prove करती है कि gate का exam सच मुझ में आपके life के gates open कर देता है और भी बहुत सारी opportunities हैं जो gate exam के बाद आपके सामने खुल के आ जाती हैं इन सब के बारे मैं मैं आपको update करता रहूँगा I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो like करें share करें और subscribe करें मेरे चैनल को तब तक के लिए take care and goodbye and yes one more thing thank you for watching my video